आपके हमारी इस ओनलाइन क्लास में आपके साथ डिसकाउज करने जा रहे हैं वी लुक अप या लुक अप मेफ़र आप कह सकते हैं यह देखिए एक्सल का सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है क्योंकि एक्सल में लुक अप मेफ़र नॉट एक्सल में किसी भी अप्लिकेश्ट में लुक अप मेफ़र बेरी इंपोर्टिल पार्ट होता है क्योंकि इससे हम किसी तरह के डेटा को लुक अप करते हैं एक्जाम्पल के तौरबे हम बताएं जैसे आप अपनी रिजल्ट देखते हैं तो रिजल्ट पर जातते हैं अपना रॉयल नॉबर टाइब आइप करते हैं और रिजल्ट आपको देज़ेता है 11, 25 री स्टू टुडन्ट लूंड के ओण्यां देता है आप बैंगर के पास जाते हैं अनपने अपना एकाउंट नॉमइशंट देता है तो उसी तरह से आपके पास लाज डेटा है उस लाज डेटा में से किसी एक पर्नृरुस दीर डेटा का इंफनिशन चाहिए होगा वो काम आपका look-up method कर सकता है और look-up method में वी look-up जो की vertical look-up है काफ़ी important है बात करें office 365 के इसमें कुछ और formula हुए है जो कि है x look-up x look-up जो है look-up की बहुत सारी problem को दूर करने के बाद x look-up बन गया है जो कि अगर आपको look-up में problem होती है हम लोग match index भी लगा लेते हैं x look-up भी लगा लेते हैं offset match भी लगा लेते हैं इन सबों को दूर करता है x look-up लेकि फिर भी हम start करेंगे वी look-up से आज की class को तो चलिए start करते हैं वी look-up जो की हमारा होता है vertical look-up जिसे की लेकि आ रखेंगा जो वी look-up का यूज होता है और वी look-up का यूज होता है एक vertical data में होता है और जनरली data में आपके पास unique ID होना चाहिए तो मैं छोटा सा data आपके सामने इंदर रख रहा हूँ इसी को एक नया table में और वी look-up का इंपोर्टेंट पार्ट है जोटा जोटा स्लोली सीकिए प्रैक्टिस कर गर के सीकिए आपके आपने ओफिस में भी look-up का इस्तमाल करते होंगे लगी इसमें भी look-up में भी इसमें जहें कासी ज़्यादा कॉंप्लिकेशी है जिसके बारे में हम अगली दो-तिन क्लास में आपके साथ डिसकर्ज करेंगे ठीके भूबन जी आपके सामने में पास एक डेटा है और मैं इसके नया फाइल नहीं जाओ तक ये आपको फाइल में सब्सक्राइए यह हमारा हो गया सीट है वह है डेटा सीट और यह हां हमाल लिजी मुझे लुक-अप करना है लुक-अप और इसमें हमने अपना माल लिजी कि मुझे इसमें से कोई पर्टिकुलर देता चाहिए दोवलन जीड़ वन पाइब मुझे इंफरमेशन चाहिए मुझे इंफरमेशन चाहिए अगर वी लुक-अप ना इसमाल करें तो क्या करेंगे आपको कंटोल है करना पड़ेगा फिर पूरे फिर पूरे रो को कॉपी करके यहां पे पेस्ट करना पड़ेगा अगर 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 आप अगर वी लुक-अप वी लुक-अप में सबसे पहला आता है लुक-अप बैल्यू इसके इसमें देख लिए कि इसमें जो है लुक-अप बैल्यू टेबल एरे कॉलम इंडेक्स नंबर इन पे जो है वह है आपका तो बिक्वेर है तो यह बरी-दॉयकेट में नहीं है स्कौयर डललल्यू कॉइल है यह जो है आपका में है मतलब कि यह आपका आप्सिनल है तो हम्सें यह तो हम्सें compareland चीज़ अगर और यहां पर हमने और सबसे पहले होना चाहिए तो हम दे उसी स्टार्ट किया जो आपका पहला कॉलन है उसी कॉलन में जो है आपका डेटा को लुक अप किया जाएगा तो माल लेजिए 101 को उसमें धूर लिया तो कि कॉलन क्या है? उसको मिले हैं तई सारे कॉलन बड़ एक सीट में एक से जदा डेटा को लुक अप नहीं किया जा सकता एक सीट में एक से जदा डेटा को लुक अप नहीं किया जा सकता तो यहीं पर आपको दिक्कत होगी तो मुझे यहां बताना परेगा क्या चाहिए तो हमें कस्तमर नेम चाहिए तो 1 & 2 हमने आप एक कॉमा 2,0 कर दिया एंटर बेस किया यहां के आ गया कस्टमर फूर्टी शेवेल तो इनश्टी के लिए फिर वापस भी लुक अप लगाएंगे इसको सेलेक्ट करेंगे तो इसको सेलेक्ट करेंगे और यहां पर जाएगा आपका 1,2,3 तीसा नंबर पार्ट और कॉमा 0 डालके एंटर करेंगे हम 0 के वापस है एक्जाक्ट मैच के लिए एक्टमर दिया होता है कि true equal to 1 होता है और false equal to 0 होता है तो इसलिए हम false ना डालके false काफी लंबा होता है ना डालके हम 0 डाल देते हैं यहां वी लुक अप हमने इसको सेलेक्ट किया टेबल में कहें इस वाए मैंना चौता नंबर 1,2,3,4,4,0 यहां पर आपने देगा कि हमने 0 डाल दिया अब question आता है कि sir ऐसे तो one by one लगाना तहुंसे typical हो जाएगा क्यों क्यों कि मिरे पास चलो मान लिजे 8 है 10 है लेकि मिरे पास अगा 40, 50, 100, 300 कॉलन हुए तो उतने बार दी लुक अप लगाना चापी ज़्यादा critical होगा तो क्या करेंगे हम इसको ड्रैक करेंगे लेकि ड्रैक करने से पहले हम freeze करेंगे अप्सूरूट्रोट्रेफरेंस करेंगे ताकि हमारा reference series नहां हो जब आगे जब आगे ड्रैक करें a और बी ना बने और एडेता हमारा ते गुना हो अब मैंने तूपके नीचे डालर में अब इसको हमने ड्रैक्ट कर दिया, तो अभी भी मैं काम खत्म नहीं हुआ, अब मुझे इसमें सम में अपना कॉलम में युचेंज करना पड़ेगा, कॉलम नमबर 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, तो क्या करें, तो इसके कई सारे तरीके हैं, तो सबसे पहला तरीका हम आपको बता रहे हैं, कि हम यहां इंसार्ट करेंगे एक रो, और यहां सी अलमब डाल देंगे, 1, 2, आगे के तरफ ज्रैक्ट कर देते हैं, फिर वी लुक अप लगाएंगे, अब मैंने नॉर्मली द्रैक्ट कर दिया, बट आप अपने कॉलम नमबर जो यहां कॉलम नमबर है और डेटा के पीचे से कॉलम नमबर का दियो है, उसके हिसाफ से नमबर दिख देंगे, हम इसको सेलेक्ट किया, बेटा को सेलेक्ट किया, और यहां हम अपना 2 को सेलेक्ट कर दिया, और इसमें हमने फॉमा 0 नहीं डाला, 0 डाल देता, अब आगे ड्राइट करने से पहले हम क्या करेंगे, फ्रीज करेंगे, एको फ्रीज कर दिया, और इसको फ्रीज किया, और वी वन का वन फ्रीज करेंगा, अब इसमें प्रीज करेंगे, अब इसमें प्रीज करेंगे, हमने एक रो को रिजर्व रखना पड़ेगा, मैं रो रिजर्व नहीं रखना चाहता हूँ, तो लास्ट लास्ट में बताया था, आपको मैंने कॉलन का फॉर्मुला, तो कॉलन का फॉर्मुला में जिस डेटा का जिस पॉलन का आव सेलेक्ट करते हैं, उसी का नंबर देता है, टू, और हमने टूटे जाहिए, तो हम यहां वी लूक अप लगाएंगे, इसको और यहां पर कॉलन और यहां पर रेटा आते हैं, इसको सेलेक्ट का लिया, कॉमा जी रो, आगया, अब इसको आगे ड्रैक कर दीजिए, च्रीज कर दीजिए, बुबंती समझना आ रहा है आपको न सर, अंजी, अंजी, अगर कोई डाउट हो तो बताये का आम इसको रिपी तो इसमें दिक्कत क्या है कि आपका जो डेटा का सिक्वेंस है, मतलब कि जैसे यह आपका चल रहा है ना, जिस सिक्वेंस में है, उसी सिक्वेंस में डेटा भी होना चाहिए, अगर थोड़ा बहुत एक दो कलम उपर नीची है, तो इसका एक और आप यूज कर सकते ही, या आप एक ही बार भी लुक अप लगाएंगे और पूरा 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 डेटा ले लेंगे, तो मैंने क्या किया, पूरे एरिये को सेलेक्ट किया, भी लुक अप लगाएं, जैसे नॉर्मली लगाते हैं, सेलेक्शन में भी हम लगा सकते हैं, कुछ टाइप कर सकते हैं, एक्स 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, जो भी आपका नमबर है डाल देगे, और यहां पे कोई जरूरी नहीं है कि सिक्वेंस ली आप डालेंगे, इसका ध्यान दिखेगा, कि इसका कोई जरूरी नहीं है कि सिक्वेंस डालना है, आपको डालना कैसे है, तो जिस हिताब से आपका कॉलन है, जिस स कॉमा जीरो, अब यहां पे नॉर्मल एंटर में ही पेस करेंगे, क्या पेस करेंगे, क्या पेस करेंगे, कंट्रोल, चिट, एंटर, कंट्रोल, चिट, एंटर, अच्छा इसमें थाटीन तक हमने कर दिया और है ट्वेल तकी इसलिए अब आगया मैं दुबारा करके दिखाऊ सर्व अब यहां पर बात आती है कि मेरा स्ट्रियल जो है बहुत ही डिफ्रेंस है मतलब कि इसका कोई कोई पुड़क्त है अच्छा पुड़क्त है मार्पी और हमें तक चेंज होते रहते हैं कभी कुछ कभी कुछ तो मैं चाहता हूं कि ऑट्वेंट हो में कॉलन हेडिंग से ऑट्वेंट होना चाहिए तो हमारे पास एक मैज का फॉर्मूला होता है मैज फॉर्मूला क्या करता है कि वर्टिकल और और दोनों तरफ से लुक अप करता है तो इसमें बीटें यहां पी लिया और इस कॉलम को लुक अप करके बताया कि इसका रो का से का क्या सिकवेंस नुबर कोन था कि कॉलम नूम्बर कौन सा है कॉलम इंडक्स नंबर कंटा किस्टमर में इसने काँन्ट बताया one and two और विलुक अप क्यों पे रही चाहिए तो हम विलुक अप्वे यूज़ करते हम इसको सेलेक्ट करेंगे डेटा में जाएंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे और यहां हमें जो जीरो डाला है इस जीरो के ज्गाँ पे हम इसको और हमने इसको कॉपी किया और यहाँ दी नाइन के जगा पे इसको पेस्ट कर दिया अब आगे ड्राइग करने से पहले हम यहाँ इसको फ्रीज करेंगे आप ऐए वन का और देटर फिर्स करेंगे नाए पेडिक करेंगे अधिर धेंगर हम से 10 को फ्रीज करेंगे और फिर इस1 को फिरीज करेंगे कि अगे болगत सब्सक्राब इसको आगे तरफ ड्राइव जाएक कर हाए सक्ड, ऑके तो कर दु क्यिस्ट पता हम सोरी तो वी लुक अप में इस तरह से मैच का इस्टमाल कर से है अब इसकी प्रैक्टिस एक बार अपने तरव से आप कर लें एक फाइल में अभी आपको बहिज देता हूं तकि बाद इमें भूल जाओ या अन्टेब ना कर दो जी ठीक है? अन्य अन्य और प्रैक्टिस करते समय किसी भी तरह का प्राइलम हो तो मुझे आप कॉल कर लेक्ट वोबन डॉट पांडे इस तिटाइम हमने फाइल आपको बहिज तो यह एक ती राज रखेगा वी लुक अप बहुत इंपोर्टेंट है त्रीकी है और इसको मुटली ताइम में यूट किया जाता है तो इसमें कई सारे नियम है जैसे कि पहला आपका है कि लेक्ट राइट चलता है दूसरा नियम है कि अगर मल्टिपल वैलू है जिसके लीनियम देता है मतलब कि पुझा अगर दस बार है तो पहले ही पुझा की वैलू को शो करेंगा बाकी को शो नहीं करेंगा तो कई सारे नियम को तोड़ने के लिए इंडेक्स मैच लगा देते हैं मल्टिपल टाइब करने के लिए भी हम इस्तिमाल कर लेते हैं या पिर हम स्टैक्स ज्वाइन फॉर्मुले का इस्तिमाल कर लेते हैं तो कई सारे फॉर्मुले मिलेगा इसका मतलब नहीं कि इसी वी लुक अभी इस्तिमान करना है हमने बताया आपको लुक अप मेथ़ुर्ड में बहुं सारे फॉर्मुले जाते हैं जिसके अभी आपे मैस को देखा मैस फॉमुला जी एक लुक अप फॉमुला है जो कि किसी पॉपलर भी लुपात है, जैसे कि हम तूट्पेस्ट में पॉपलर का कॉल्गेत है, तो हम बजबंजी बोलते हैं, दुपंदारकों कि कॉल्गेत दे लो, नाकि तूट्पेस्ट दो क्या मुपन जी सभी बात है तो मिलते हैं कल की कलास में ओके, बाई चीके, बाई से, बाई